दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा छोटा होने वाला है क्योंकि क्वेश्चन भी बहुत ही छोटा था क्लाइंट के थ्रू कि ऑप्शन सेलिंग अगर हम करते हैं तो मैंने तो सुना है कि लाखों रुपए की ज़रूरत पड़ती है। जी हाँ, बिल्कुल सही है। अगर हम निफ्टी, बैंक निफ्टी या पर्टिकुलर किसी स्टॉक के ऑप्शंस को शॉर्ट करने की कोशिश करते हैं तो हमें लाखों रुपए की ज़रूरत पड़ती है, जो कि हर इंसान नहीं कर पाता। और ऑप्शन सेलिंग जो लोग करते हैं उनको पता है कि ऑप्शन सेलिंग करने का क्या फ़ायदा होता है। वहाँ पर जीतने के चांसेस आपको बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं। मार्केट में 90% लोग पैसा गंवाते हैं, केवल 10% लोग पैसा कमाते हैं। आप लोग अगर उन 10% में आना चाहते हो तो पहले तो ये आइडेंटिफाई करो कि वो जो 90% करते हैं वो क्या करते हैं, और ये आइडेंटिफाई करो कि जो वो 10% लोग हैं वो क्या करते हैं। अगर मैं आपको एक छोटी सी वीडियो में बात बताऊं ना तो ध्यान रखो, 90% लोग क्या करते हैं, ऑप्शन बाइंग करते हैं। उनको लगता है कि हमने 5000 रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट की और ये 10 बन जाए। भगवान कुछ ऐसा करो कि मार्केट तुरंत हमारे कहने पर एकदम भागना शुरू कर दे और हमने जो 5000 की इन्वेस्टमेंट की है वो 10,000 बन जाए। अब भगवान के पास में इतना समय नहीं होता कि वो आप सबकी बातें सुने, वो भी किस बात के लिए, ऑप्शंस को डबल करने के लिए। कोई रातों रात वाली कोई लॉटरी तो नहीं है ना भगवान के पास। अब बात आती है उन लोगों की जो एक्चुअल में भगवान का दर्शन तो ज़रूर करते हैं कि भगवान हमें शक्ति दे कि हम ट्रेड कर पाएँ, बट वो ये नहीं कहते कि भगवान ऐसा कर देना। उनको पता है कि हमें वो चीज़ें करनी है जो हमने सीखी है। वो क्या करने वाले हैं, जो 10% लोग होते हैं वो ऑप्शन सेलिंग पे फोकस करते हैं और ऑप्शन सेलिंग करते हैं हेज पोजीशंस के साथ में। अब आप कहेंगे लाखों रुपए की रिक्वायरमेंट होती है यार, हम कैसे ऑप्शन सेलिंग में जा सकते हैं? तो मैं आपको एडवाइस देता हूं कि आप करेंसी ट्रेडिंग में ऑप्शन सेलिंग ट्राई कीजिए। इसमें कैसे की जाती है ध्यान से समझो। हमारे इंडिया में आरबीआई के थ्रू सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर्स जैसे ZERODHA या UPSTOX के अंदर अगर हम काम करते हैं तो हम करेंसी ट्रेडिंग में ऑप्शन सेलिंग भी कर सकते हैं। अब वो की कैसे जाती है? ऑप्शन सेलिंग करने के लिए जो इंपॉर्टेंट पेयर्स होते हैं वो केवल 3 पेयर्स होते हैं। हमें जो फोकस करना है वो केवल एक ही पेयर पे करना है। आप कहेंगे कि एक पेयर से पैसा बनता है क्या? मैं कहता हूँ जिस जगह से 1 रुपया कमाया जा सकता है वहाँ से 1000 भी कमाया जा सकता है दोस्तों, और वहाँ से 10,000 भी कमाया जा सकता है। हमें करना क्या है, उसी चीज़ को बार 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 करते रहना है। अब बात करें तो आपको केवल यूएसडी आईएनआर के जो ऑप्शंस होते हैं, अगर आप उनके अंदर ऑप्शन सेलिंग करते हो तो आपको एक लॉट शॉर्ट करने के लिए केवल 2000 की ज़रूरत पड़ती है। बट अगर मैं बात करूं, अगर निफ्टी की आपको कोई भी दूर की स्ट्राइक प्राइस को भी अगर शॉर्ट करना है तो 1.5 लाख रुपीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो आप खुद देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस यहाँ पे काउंट होता है। करेंसी में 2000 में एक लॉट और बैंक निफ्टी में अगर आप एक लॉट शॉर्ट करना चाहते हैं तो 1.5 लाख रुपीस तक की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सबसे बड़ा डिफरेंस क्रिएट हुआ। प्लस प्रॉफिट कितना बनता है, प्रॉफिट की बात की जाए तो प्रॉफिट डिपेंड करता है क्वांटिटी के ऊपर। अगर आप निफ्टी, बैंक निफ्टी में काम करेंगे तो ज़्यादा क्वांटिटी में ऑप्शन सेलिंग नहीं कर सकते विदाउट हेजिंग।
बट अगर हम करेंसी की बात करें तो अगर हम यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग करते हैं विद और विदाउट हेजिंग तो भी हमें सेम फंड की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि करेंसी एक स्टेबल चीज़ मानी जाती है, उसके अंदर जो मूवमेंट्स आती हैं वो दो देशों की करेंसी के ऊपर डिपेंड करता है। सो ZERODHA या UPSTOX प्लस जो सेबी है वो भी जानता है कि एक लिमिट से ज़्यादा यहाँ पे नुकसान नहीं हो सकता क्लाइंट को, तो मार्केट का सबसे सेफ सेगमेंट जिसको बोला जाता है, जो लोगों से छुपाया जाता है, उसको बोला जाता है करेंसी सेगमेंट। सिंपल सी बात आती है और लोगों को ये बातें बताई नहीं जाती बिकॉज लोगों को ये बातें पता लग जाएंगी तो जो वॉल्यूम निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर जनरेट हो रही है और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो ऑप्शन बायर हैं वो ऑप्शन सेलर में शिफ्ट होना चालू हो जाएंगे, तो उन जो बड़े प्लेयर्स होते हैं उनसे ऑप्शन सेलिंग जब वो करेंगे तो कोई तो ऑप्शन बाय करने के लिए होना चाहिए ना, तो ये भी एक लॉजिक काउंट होता है। तो आप क्या कर सकते हैं, ऑप्शन सेलर की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं केवल और केवल करेंसी के अंदर, क्योंकि ये सबसे सेफ सेगमेंट आपके लिए काउंट होने वाला है। मैं आपको एडवाइस दूंगा जब आप स्टार्टिंग करें तो केवल टू या फाइव लॉट्स के साथ स्टार्ट करें, जिसमें आपको केवल टेन थाउजेंड रुपीज़ की इन्वेस्टमेंट लगने वाली है। आप नोटिस करें कि कितने परसेंट चांस है कि आप जीत रहे हो और कितने परसेंट चांस है कि आप हार रहे हो। ये आपका आने वाला ट्रेडिंग कैरियर चेंज कर सकता है, बिकॉज ऑप्शन सेलिंग अगर बात की जाए तो ट्रेडर्स की लैंग्वेज में इसको पेंशन बोला जाता है, और अगर ऑप्शन बाइंग बोला जाए तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये आपके हाथ में एक आइसक्रीम दे दी गई है और बोला गया है कि भाई इसको रखो और ये डबल हो जाएगी। आपको एकदम पागल बनाया गया, जबकि होने वाला क्या है, वो आइसक्रीम धीमे धीमे टाइम डिके के कारण पिघल रही है। इसी तरीके से आपकी जो ऑप्शन की प्रीमियम है वो भी धीमे धीमे कम होती जा रही है, और वो धीमे धीमे कम होते होते किसकी जेब में जाती जा रही है, ऑप्शन सेलर की। तो इस वजह से ऑप्शन सेलर पैसा बनाते हैं और आप नहीं बना पाते हो। सो आई विश कि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। किसी भी तरीके का कोई क्वेश्चन है ना तो नीचे कमेंट करो, मैं आपके कमेंट का पर्सनली जवाब दूंगा एंड कोई भी क्वेश्चन होगा तो उसको बिल्कुल क्लियर वे में आपको समझा भी दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में।